तो किसान भाइयों, sonalika ने अपने 2024 के लिए टाइगर सीरीज के प्रीमियम ट्रैक्टर को अब नए गियरबॉक्स और नई पीटीओ के साथ रीलॉन्च कर दिया है। इसीलिए इस सीरीज को समय-समय पर अपडेट करना जरूरी हो जाता है sonalika के लिए। ये heavy duty ट्रैक्टर है। इस ट्रैक्टर में आपको मिलता है 50 एचपी का टॉर्की इंजन। नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं आपका दोस्त rohit yadav और मैं फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल tractortv1 पर। और आज हम बात करने वाले हैं sonalika के टाइगर सीरीज के 2024 के लिए new launch tractor Sonalika Tiger 47 DI के न्यू मॉडल की। तो किसान भाइयों, sonalika ने अपने 2024 के लिए टाइगर सीरीज के प्रीमियम ट्रैक्टर को अब नए गियरबॉक्स और नई पीटीओ के साथ रीलॉन्च कर दिया है। इस ट्रैक्टर में अब आपको एकदम नया गियरबॉक्स और नई टाइप की पीटीओ देखने को मिलेगी बहुत से जरूरी अपडेट के साथ। किसान भाइयों, sonalika Tiger sonalika का नेक्स्ट जनरेशन ट्रैक्टर है। इस ट्रैक्टर को मॉडर्न और नए तकनीक और न्यू जनरेशन को ध्यान में रखकर तैयार करा है sonalika ने। इस ट्रैक्टर को, इस ट्रैक्टर में आपको हर वो चीज़ मिल जाएगी जिसे देखकर आपको फील होगा कि आप किसी मॉडर्न ट्रैक्टर को चला रहे हैं। और किसान भाइयों, sonalika के ट्रैक्टर समय के साथ थोड़े पुराने से भी लगने लगे थे, जिस वजह से वो लुक्स और फील में नए और मॉडर्न न्यू ट्रैक्टरों की तुलना में थोड़े से फीके पड़ते जा रहे थे, जिसे भी काउंटर करा था sonalika ने अपने टाइगर से। sonalika समय-समय के साथ अपने ट्रैक्टरों में हमेशा कुछ ज़रूरी अपडेट करता रहता है। यह भी उसी प्रोसेस का हिस्सा है। टाइगर सीरीज sonalika की प्रीमियम सीरीज है। इस सीरीज में आपको हमेशा लेटेस्ट फीचर्स मिलते हैं sonalika की तरफ से, इसीलिए इस सीरीज को समय-समय पर अपडेट करना जरूरी हो जाता है sonalika के लिए। तो चलिए बात करते हैं इस ट्रैक्टर की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया मिल जाता है इस ट्रैक्टर में आपको sonalika की तरफ से। और किसान भाइयों, इस वीडियो के लास्ट में tractortv.in से एक स्कोर या नंबर मिलेगा, जिससे आपको ये समझने में काफी मदद मिलेगी कि ये ट्रैक्टर पीटीओ पावर, टॉर्क और लिफ्टिंग कैपेसिटी के मामले में अपनी कैटेगरी में कितना बेहतर है। इसलिए वीडियो को पूरा देखें आखिरी तक और जाने कितना स्कोर मिला है sonalika Tiger 47 DI को tractor TV 1 से। किसान भाइयों, Sonalika Tiger 47 DI S D M plus tractor है। ये heavy duty ट्रैक्टर है। इस ट्रैक्टर में आपको मिलता है 50 एचपी का टॉर्की इंजन heavy duty कामों को करने के लिए। और किसान भाइयों, इस कैटेगरी पर अब कंपनियां कुछ ज़्यादा ही ध्यान दे रही है, क्योंकि ये भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाली कैटेगरी में आते हैं ये ट्रैक्टर। इसलिए इन ट्रैक्टरों को लगभग सभी कंपनियां अपडेट करने में जुटी हुई है। और ऊपर से अब ट्रैक्टरों में भी नए पॉल्यूशन नॉर्म्स आ गए हैं, जिस वजह से इस कैटेगरी पर अब और ज़्यादा लोड बढ़ गया है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि अब 50 एचपी से ऊपर के ट्रैक्टरों को अब बी एस फोर करना पड़ रहा है और बी एस फोर करने के लिए ट्रैक्टरों के इंजन को सी I D I बनाना पड़ेगा, जो बहुत ही महंगा सौदा है। तकरीबन 1.5 लाख से महंगा पड़ता है ये सी I D I system, और थोड़ा ज़्यादा मेंटेनेंस की भी ज़रूरत पड़ती है, जिस वजह से अब जो लोग थोड़ा बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करके 55 एचपी वाली कैटेगरी पर चले जाते थे वो अब इन्हीं ट्रैक्टरों पर शिफ्ट हो जा रहे हैं। और कंपनियां भी इंजन को रिट्यून करके अब ज़्यादा टॉर्की इंजन दे रही है 50 एचपी में पहले की तुलना में। चलिए बात करते हैं इस ट्रैक्टर के लुक्स, फीचर्स और कंफर्ट की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया मिल जाता है इस ट्रैक्टर में आपको। लुक्स की बात करें तो किसान भाइयों, sonalika ने इस ट्रैक्टर को यूरोपियन मार्केट के हिसाब से तैयार करा था। सबसे पहले तो aerodynamic type, modern and round edge hood profile मिल जाती है इस ट्रैक्टर की। शानदार all new metallic blue colour के साथ डुअल बैरल हेडलैम्प मिलते हैं इस ट्रैक्टर में आपको क्रोम के साथ, जो काफी प्रीमियम सा फील कराते हैं देखने में। उस पर सुपर डिलक्स डीआरएल का ट्रीटमेंट अलग से मिल जाता है, जिससे ये रात में भी काफी अच्छा सा लुक देते हैं देखने में। वहीं हुड पर साइड में भी काफी अच्छा क्रोम का ट्रीटमेंट मिल जाता है और वहीं टाइगर की बेजिंग भी थ्री में की गई है। ये पूरा सेटअप इस ट्रैक्टर को काफी मॉडर्न और रिच लुक देता है देखने में। कहीं से भी काम धकाऊ वाला काम नहीं दिखता इस ट्रैक्टर में आपको। बाकी लुक्स वगैरह पर मेरा कोई ज़्यादा कमेंट करना बनता तो नहीं है, क्योंकि देखना दिखाना ये सब आपकी अपनी निजी राय पर निर्भर करता है कि आपको ट्रैक्टर का क्या और कैसा लुक पसंद आता है। पर्सनली मेरी बात करूँ तो मुझे पसंद आया इस ट्रैक्टर का लुक देखने में। सबसे ज़्यादा मुझे इसका मेटेलिक कलर पसंद आया, काफ़ी प्रीमियम फील देता है ये कलर ट्रैक्टर को देखने में। चलो बात करते हैं इसके फीचर्स और कंफर्ट की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया दिया है sonalika ने अपने टाइगर में। तो सबसे पहले बात करते हैं इस ट्रैक्टर के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो इस ट्रैक्टर में अब आपको नेक्स्ट जनरेशन पूरा मॉडर्न इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है, जिसका लेआउट देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है। और इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको engine RPM, fuel temperature, battery और ऑयल प्रेशर आपको एनालॉग टाइप मीटर में देखने को मिल जाती है। और वहीं आवर्स बताने के लिए एक छोटी सी डिजिटल न्यूमिक स्क्रीन दी हुई है। चलिए अब बात करते हैं इसके स्टीयरिंग की। तो किसान भाइयों, ये है open centre hydrostatic single acting में आने वाला manually operated by steering control wheel वाला पावर स्टीयरिंग सिस्टम। सीट और कंफर्ट की बात करें तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको मिलती है two way adjustable deluxe seat with two helical coil spring suspension और साथ में hydraulic shock absorber damping control के लिए। और इसमें आपको Side Shift गियर लीवर और push type clutch and brake pedal के साथ सेमी फ्लैट प्लेटफॉर्म मिल जाता है इस ट्रैक्टर में आप। और इसकी सीट काफी हाइट पर प्लेस है, जिस वजह से ट्रैक्टर पर काफी अच्छा कंट्रोल रहता है आपका और इंजन की डायरेक्ट हीट से भी आपको बचाती है ये सीट। तो चलिए बात करते हैं इस ट्रैक्टर के इंजन की और देखते हैं कि क्या कुछ खास और नया दिया है इस ट्रैक्टर में आपको sonalika ने। तो किसान भाइयों, ये है sonalika का तीन हज़ार पैंसठ सीसी का वर्टिकल इनलाइन तीन cylinder four stroke liquid cooled natural aspirated direct injection diesel engine, जिसमें फ्यूल जाता है इनलाइन फ्यूल इंजेक्शन पंप से और हवा के लिए dry type dual element air filter लगा हुआ है। और वहीं इस इंजन को ठंडा बनाए रखने के लिए फोर सर्कुलेशन ऑफ कूलेंट और वाटर कूलिंग सिस्टम लगा हुआ है ओवरफ्लो रिजर्वर के साथ। और ये इंजन लगभग उन्नीस सौ इंजन आरपीएम पर चलकर लगभग पचास एचपी की ताकत और लगभग दो सौ पाँच न्यूटन मीटर का टॉर्क पैदा कर देता है। और वहीं जरूरत पड़ने पर ये इंजन लगभग छब्बीस प्रतिशत तक का बैकअप टॉर्क भी लगा सकता है। गियर बॉक्स की बात करें तो किसान भाइयों, यह है पंद्रह गियर वाला mechanically operated combination of constant mesh gear box, side shift gear lever के साथ बारह फॉरवर्ड तीन रिवर्स गियर स्पीड वाला गियर बॉक्स। वहीं इस गियर बॉक्स के गियर पैटर्न की बात करें तो इस गियर बॉक्स में आपको चार आगे के गियर की और एक पीछे के गियर की तीन तीन स्पीड मिलेगी। और इस गियर बॉक्स से आप इस ट्रैक्टर को सामने की तरफ लगभग तीन किलोमीटर प्रति घंटे से तो सैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड से चला सकते हैं और वहीं पीछे की तरफ लगभग चार किलोमीटर से तो सोलह किलोमीटर प्रति घंटे तक की स्पीड से चला सकते हैं। वहीं क्लच की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको पुश टाइप क्लच पेडल के साथ Dual Clutch सिस्टम मिलता है, जिसमें आपको single dry friction plate diaphragm type two stage clutch plate unit मिलती है। Two stage clutch plate unit वही Dual Clutch होता है जो क्लच पेडल से ही ऑपरेट होता है। क्लच पेडल को आधा दबाओगे तो पीटीओ रुकेगी और पूरा दबाओगे तो ट्रैक्टर कंट्रोल होगा। पीटीओ की बात करें तो किसान भाइयों, यह है लगभग पैंतालीस एचपी की Dual Clutch के साथ आने वाली 540 स्पीड की लाइव पीटीओ जो लगभग 1700 इंजन RPM पर चलकर 540 RPM की स्पीड से घूमती है और वहीं मल्टी स्पीड पीटीओ भी मिलती है, जिसमें आपको चार फॉरवर्ड और एक रिवर्स स्पीड पीटीओ मिल जाती है इस ट्रैक्टर में आपको। हाइड्रोलिक की बात करें तो किसान भाइयों, ये है थ्री पॉइंट लिंकेज दो हज़ार के की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली कैटेगरी वन और टू की five G axle sensing hydraulic system, open centre live है DDC type, single acting three point top link और one thirty sensing point automatic draft and गहराई कंट्रोल वाली हाइड्रोलिक सिस्टम। बाकी आपको इस ट्रैक्टर में दो ऑक्सिलरी कंट्रोल वॉल भी मिल जाते हैं, रिवर्सिबल प्लाऊ और ट्रॉली वगैरह के लिए। ब्रेक की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको पुश टाइप ब्रेक पेडल के साथ आइल में डूबे हुए मल्टी डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है और वहीं हैंड ब्रेक इस ट्रैक्टर में आपको pawl and ratchet arrangement type मिलता है। टायर और एक्सल की बात करें तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर में आपको आगे मिलते हैं सात पाँच सोलह आठ पी आर के tyre adjustable front heavy axle के साथ और वहीं पीछे मिलते हैं सोलह नौ अट्ठाईस बारह पी आर के टायर बुल गैरन पिनियन यूनिट के साथ रियर ड्राइव एक्सल मिलता है। और इस ट्रैक्टर का वजन है लगभग बाईस सौ सत्तर किलो, लंबाई है लगभग बारह फुट सात इंच, चौड़ाई है लगभग छः फुट पाँच इंच, ऊंचाई है लगभग आठ फुट तीन इंच, साइलेंसर तक व्हील बेस है लगभग सात फुट एक इंच और ग्राउंड क्लियरेंस है लगभग एक फुट चार इंच। पैंसठ लीटर का डीजल टैंक है इस ट्रैक्टर का और लगभग दो से तो पाँच लीटर प्रति घंटे की एवरेज डीजल खपत है इस ट्रैक्टर की। ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप इस ट्रैक्टर से क्या काम करवा रहे हैं और कहाँ पर चला रहे हैं। कीमत की बात करें तो लगभग आठ लाख में पड़ता है ये ट्रैक्टर मेरे यहाँ मध्य प्रदेश में। दो साल तक की वारंटी मिलती है इस ट्रैक्टर पर, जिसे आप पाँच साल तक के लिए बढ़वा भी सकते हैं और पाँच सौ घंटे पर सर्विस इंटरवल है इस ट्रैक्टर का। अब आ रही है tractor tv.in के स्कोर की, तो sonalika Tiger सैंतालीस डी आई के टॉर्क को मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट, पीटीओ पावर को भी मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट और लिफ्टिंग कैपेसिटी को भी मिलते हैं सौ में से सौ पॉइंट अगर आप दो हज़ार के जी वाला मॉडल लेते हैं तो। वहीं ओवरऑल इस ट्रैक्टर को tractor tv 1 से स्कोर मिलता है सौ में से पंचानवे का। तो किसान भाइयों, इस ट्रैक्टर को tractor tv 1 से स्कोर मिला है पंचानवे का इस ट्रैक्टर की कैटेगरी की तुलना में। और किसान भाई, ये नंबर हम आपकी सहूलियत के लिए निकालते हैं, कोई मापदंड नहीं है ट्रैक्टर को परखने का। ये नंबर हम हमारी निजी राय के आधार पर निकालते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी आसानी हो। वहीं किसान भाइयों, इस स्कोर को निकालने के लिए हमें बहुत मेहनत करना पड़ती है, बहुत सी चीज़ों को देखना पड़ता है, तब जाकर कहीं ये नंबर हम निकाल पाते हैं। तो किसान भाइयों, आप भी कमेंट करके बताएं कि पॉइंट या स्कोर वाला सिस्टम आपको कैसा लगा, कि आपको इससे कोई मदद मिली या फिर नहीं। बाकी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें, कोई कमी हो तो सुझाव दें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो tractor tv 1 चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ट्रैक्टर और खेतीबाड़ी की मशीनों के बारे में हमेशा अपडेट रहने के लिए धन्यवाद।